इंडिया के 700 स्टूडेंट्स को Canada से डिपोर्ट करने की तैयारी चल रही है, क्योंकि उनके visa agent ने उनको यूनिवर्सिटी के fake offer letter दे दिए। अब ये स्टूडेंट वहाँ से ब्लैकलिस्ट होने के बाद visa agent से रिकवरी कर पाएँगे, legal एक्शन ले पाएँगे, नहीं ले पाएँगे, बाद की बात है। लेकिन अगर आप या आपका कोई जानकार स्टडी visa पे बाहर जाना चाह रहा है तो कैसे पता लगे कि visa agent जेन्युइनली काम कर रहा है या नहीं? पहली बात तो ये ध्यान रखो कि जो भी visa agent study visa के लिए जेन्युइनली काम कर रहा है, वो कभी भी स्टूडेंट से पैसे नहीं लेगा, क्योंकि उसको पर एडमिशन यूनिवर्सिटी से डॉलर्स में पैसे आते हैं। फिर भी अगर आपसे कोई visa agent पैसे माँगता है तो आप उसको कैश कभी मत दीजिए, हमेशा अपने अकाउंट से ट्रांसफ़र कीजिए और चेक से ट्रांसफ़र कीजिए। और वो चेक और ट्रांसफ़र किसी ऐसे आदमी के नाम पे नहीं होना चाहिए जो इंडिया में नहीं रहता। और अगर visa agent आपको कोई फर्जी या फेक डॉक्यूमेंट दे देता है बना के, तो उस सिचुएशन में ये क्लियर कट केस बनता है चीटिंग का, जिसमें आप पुलिस को अप्रोच कर सकते हो। और ऐसे सिचुएशन में पुलिस की ड्यूटी है कि वो अंडर सेक्शन 154 एफआईआर करे। और अगर पुलिस एफआईआर नहीं करती है तो आप इसकी कंप्लेंट एक सीनियर पुलिस ऑफिसर को भी भेज सकते हो। और अगर बाई चांस वहाँ से भी आपको कोई रिलीफ नहीं मिलता तो आप कोर्ट में एक application under section 156 3 CrPC file करके कोर्ट से भी एफआईआर करवा सकते हो। अगर पैसे आपने अपने अकाउंट से ट्रांसफ़र किए हों तो आप उस पैसे की रिकवरी भी visa agent या उसकी फर्म के अगेंस्ट फाइल कर सकते हो। इससे रिलेटेड अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। ऐसी और इन्फॉर्मेशन के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर फॉलो भी कर सकते हो।